हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे श्रीलंका और इंडिया के बीच में जो पहला ODI Match खेला जाएगा, इसको डिटेल में कवर करेंगे दोस्तों, वीडियो कंप्लीट वॉच करना। अभी देखो दोनों टीम्स के बीच में तीन टी मैच की सीरीज खेली गई थी, जहां पे इंडिया की जो टीम थी उसने तीनों टी मैच में श्रीलंकन टीम को यहाँ पे क्लीन स्वीप किया था। लेकिन देखो टी मैच में आपको दोनों यहाँ पे इंडिया की टीम का अगर मैं मेनली बात करूँ तो आपको थोड़ा सा अलग स्क्वाड दिखा था, लेकिन ODI Match के अंदर आप लोग देखोगे तो इंडिया की टीम में आपको कुछ एक बड़े प्लेयर वापसी करते दिखेंगे, चाहे वो विराट की बात हो, रोहित की बात हो, तो काफी अच्छी टीम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। या फिर बात हो दोस्तों केएल राहुल जैसे प्लेयर की, श्रेयस अय्यर जैसे प्लेयर्स की, तो इंडियन टीम अभी आपको ओडीआई सीरीज के अंदर काफी स्ट्रॉन्ग टीम देखने को मिल जाएगी। सो आज के मैच के अंदर आप लोग कौन से ग्यारह प्लेयर को अपनी टीम में बैक करके चलोगे दोस्तों, किसको कैप्टनसी या फिर अपनी टीम में वाइस कैप्टनसी के ऑप्शंस में लेके चलोगे। अकॉर्डिंग टू लॉजिक आपकी टीम में कौन से प्लेयर आने चाहिए, जब इंडिया या श्रीलंका पहले बल्लेबाजी करेगी तब कौन से प्लेयर रखोगे, गेंदबाजी करेगी तब कौन से प्लेयर्स को रख सकते हो। As a trump card player आज के मैच में आप लोग कौन से प्लेयर को ट्राई करोगे। देखो Telegram Channel पर मैं फाइनली आपको टीम प्रोवाइड करवाता हूँ, उसमें मैं आपको कम से कम आठ से नौ प्लेयर सेफ ऑप्शंस में देता हूँ और दो से तीन प्लेयर के ऑप्शंस में आपको ट्रम्प कार्ड ऑप्शंस में देता हूं। और जो ट्रम्प कार्ड ऑप्शंस होती है वो अपनी काफी अच्छा परफॉर्मेंस करती है, चाहे आप लोग द हंड्रेड के मैचेस आके देख लो। कल के मैच में जो ट्रम्प कार्ड ऑप्शंस में मैंने आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन दिए थे भाई, चाहे वो क्रैग ओवरटन की बात हो, बात हो टाइमल मिल्स की बात हो दोस्तों, वहां पे यहाँ पे क्रिस जॉर्डन की, ठीक है, सभी ने अच्छी परफॉर्मेंस करती है ट्रम्प कार्ड ऑप्शंस के अंदर। तो इस वीडियो के अंदर भी मैं आपको सेफ ऑप्शंस भी बताऊंगा भाई, आपको ट्रम्प कार्ड ऑप्शंस भी बताऊंगा, बस वीडियो कंप्लीट वॉच करना और आपको कोई भी इंफॉर्मेशन बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी है। पूरा वीडियो देखोगे, एक परसेंट भी आपको किसी प्लेयर के बारे में कोई कंफ्यूजन नहीं बचेगा, इस चीज़ की मेरी पूरी गारंटी रहेगी। लेकिन वीडियो आपको पूरा वॉच करना पड़ेगा, अधूरा इंफॉर्मेशन के साथ में जाओगे, वीडियो को बीच में स्किप करोगे या फिर बीच में छोड़ के जाओगे तो भाई पूरी इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगी और आप लोग कहीं ना कहीं गलत टीम सिलेक्शन कर बैठोगे, तो वो गलती मत करना। सभी प्लेयर के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको दे दूंगा, कौन किस लेवल का प्लेयर है, गेंदबाजी में कौन ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, बल्लेबाजी में कौन ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, सारी चीजें डिटेल में कवर कर देंगे, बस वीडियो कंप्लीट वॉच करना। वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले दोस्तों आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है भाई, सबसे पहले चैनल पर नए हो तो यार सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर से आप लोग ऑन कर लेना, आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। वीडियो पसंद आए दोस्तों, वीडियो में बताएगी इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे तो यार वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। ये वीडियो देखो मैं बिना फेस के कवर कर रहा हूँ भाई, क्योंकि थोड़ा सा मजबूरी है, उसके चलते मैं फेस कैम वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ, लेकिन ये वीडियो आपके लिए विदाउट फेस आएगी, लेकिन इन्फॉर्मेशन में आपको कोई कमी नहीं मिलेगी, इस चीज़ की मेरी पूरी गारंटी है। लेकिन इसके बाद में जो मैं द हंड्रेड के मैचेस करूँ, कवर करूंगा उनमें आपको फेस कैम वीडियोज ही मिलेंगे, तो इस वीडियो पर भी आप लोग अपना प्यार और समर्थन जरूर से बनाए रखना। बाकी टेलीग्राम के साथ में नहीं जुड़े भाई, बहुत कुछ मिस कर रहे हो, Telegram Channel जरूर ज्वाइन करना। इसी वीडियो के comment सेक्शन में जाइए, सबसे ऊपर आपको टॉप में एक पिंड comment मिल जाएगा, वहां पे लिंक है, उसके ऊपर क्लिक करके आप लोग Telegram Channel को ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। कोई भी अपडेट्स होंगे टॉस होने के बाद, फाइनल टीम में लास्ट मोमेंट कोई भी चेंज करेंगे या फिर trump card option according to toss आपके लिए कौन से प्लेयर बनेंगे, सेफ ऑप्शन और ट्रम्प कार्ड ऑप्शन दोनों आपको अलग से Telegram Channel पर टॉस के बाद अपडेट करूंगा। तो comment सेक्शन में लिंक है दोस्तों, सिंपली जाइए और सबसे पहले आप लोग Telegram Channel को ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। अब यहां से बात करते हैं दोस्तों मैच के बारे में। सबसे पहले आपको मैं वेन्यू के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा, मतलब यहाँ का विकेट जो रहेगा यानी कि जो पिच रहेगा वो किस लेवल का हो सकता है।
उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले वेन्यू की बात करें दोस्तों, आर प्रेमादासा स्टेडियम कोलंबो के विकेट पर ये मैच खेले जाएंगे। अब देखो ये जो तीन ओडीआई मैच खेले जाएंगे ना, ये तीनों मैचेस इसी वेन्यू पे खेले जाएंगे। तो आज आप लोग पिच रिपोर्ट अच्छे से समझ लो, क्योंकि अगले मैच में पिच रिपोर्ट में बताने लायक कोई खास चीज नहीं बचेगी, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहां से बात करूं, आर प्रेमादासा स्टेडियम कोलंबो के विकेट पे मैच है। बॉलिंग सरफेस आपको देखने को मिल सकता है और श्रीलंका के विकेट पे नॉर्मली गेंदबाज ज्यादा बेहतर परफॉर्मेंस करते हैं एज कंपेयर टू बल्लेबाज, लेकिन बल्लेबाजी उतना खराब नहीं हो सकती कि भाई कोई टीम यहाँ पे 200 के अंडर आपको आउट होती ही दिखे। यहाँ पे मैं एवरेज अगर मैं स्कोर की बात करूं तो लगभग आपको 240 से 250 का जो एवरेज स्कोर है वो जरूर देखने को मिलेगा, अगर मैं श्रीलंका के विकेट की बात करूं या फिर मैं इस पिच की बात करूं, ठीक है। इतना स्कोर किसी टीम को जरूर करना पड़ेगा अगर अपने लिए मैच को विन करने के चांस क्रिएट करने हैं। देखो 200 रन में 220 रन में chasing team easily match win कर जाएगी, ये चीज आप लोग मान के चलिएगा। ओवरऑल बॉलिंग सरफेस इस वजह से क्योंकि जहां पे नॉर्मली 300 के स्कोर बनते हैं उनके कंपैरिजन में इस वेन्यू पे 240 से 250 का स्कोर भी एक अच्छा स्कोर हो सकता है। तो यहाँ पे गेंदबाज इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि भाई विकेट गिरने के मैक्सिमम चांसेस बनेंगे, लेकिन उतना खराब विकेट शायद आपको पहले मैच में देखने को ना मिले क्योंकि विकेट बिल्कुल फ्रेश रहेगा, तो शायद थोड़ा सा चीजें कहीं ना कहीं बल्लेबाजों को हेल्प जरूर से कर सकती है। अगर बात करूं इस वेन्यू की, टोटल यहाँ पे 79 मैचेस खेले जा चुके हैं ओडीआई के अंदर, जबकि फर्स्ट बैटिंग का जो विन परसेंटेज है वो तिरपन परसेंट के आसपास है। सेकंड बैटिंग का विन परसेंटेज यहाँ पे केवल अड़तीस परसेंट के आसपास है। मतलब जो फर्स्ट बैटिंग टीम होती है वो कहीं ना कहीं यहाँ पे ज्यादा मैचेस विन करती है सेकंड बैटिंग के कंपेरिजन में। अच्छा विकेट रहेगा स्पिन गेंदबाजों के लिए। और मैं आपको हमेशा वीडियोस के अंदर एक ही बात बोलता हूं, जब श्रीलंकन विकेट के ऊपर मैचेस होते हैं तो भाई स्पिन आपके लिए हमेशा कारगर साबित होके जाएगी। अगर आपने टी ट्वेंटी मैचेस देखे होंगे तो वहां पे भी स्पिन ने काफी अच्छी परफॉर्मेंस करी थी। और ये देखो कोलंबो का विकेट है, सो यहाँ पे भी स्पिन आपके लिए कहीं ना कहीं एक बड़ा इंपैक्ट छोड़ के जा सकती है। फास्ट बॉलर उस टीम के जरूर रखेगा जो टीम पहले गेंदबाजी आएगी, और मेनली वो गेंदबाज जो कि डेथ ओवर में गेंदबाजी करेंगे, वो कौन से रहेंगे आके आपको वीडियो में जब टीम सिलेक्शन करेंगे तब बता दूंगा। ओवरऑल मान के चलिए स्पिन फास्ट के मुकाबले थोड़ा ज्यादा बेहतर परफॉर्मेंस कर सकती है। रेनी कंडीशन से बारिश के चांसेस बनेंगे। अगर मैच स्टार्ट होने से पहले बारिश आती है तब तो ठीक है भाई, लेकिन मैच स्टार्ट होने के बाद अगर बारिश आएगी ना तो फिर आपका कहीं ना कहीं हो सकता है कि पूरा टीम सिलेक्शन भी खराब हो जाए, क्योंकि यार मैच के बाद अगर बारिश आएगी मैच स्टार्ट होने के बाद तब तो भाई टीम सिलेक्शन चेंज नहीं किया जा सकता उस हिसाब से, उस सिचुएशन के हिसाब से। तो पहले बारिश आए तो ठीक ठाक है तो चीज़ें मैनेज हो जाएंगी, लेकिन बारिश अगर मैच स्टार्ट होने के बाद आएगी तो चीज़ें मैनेज नहीं हो पाएंगी, ठीक है। एवरेज जो स्कोर है एक सौ छियासठ के आसपास, लेकिन इतना कम स्कोर आप लोग मान के मत चलिए। जो मैंने आपको बताया कि दो सौ चालीस से दो सौ पचास का आप लोग स्कोर मान के अपना टीम सिलेक्शन जरूर कर सकते हो। इस लेवल का तो विकेट आपको जरूर से दिखेगा। अगर इससे कम स्कोर बनेगा तो मान के चलिए बल्लेबाजी टीम कहीं ना कहीं बहुत ही बुरी यहाँ पे आपको बैटिंग करती हुई दिखेगी, ठीक है। बाकी अगर मैं टोटल विकेट्स की बात करूं दोस्तों, पिछले दस मैच में इस वेन्यू पे छिहत्तर विकेट फास्ट बॉलर्स ने, तो यहाँ पे सिक्सटी सेवन विकेट यहाँ पे स्पिन गेंदबाजों ने निकाले। जरूर फास्ट बॉलिंग थोड़ा सा आगे है, लेकिन उतना कोई डिफरेंस नहीं है, तो स्पिन भी आपके लिए काम जरूर करके जाएगी, ठीक है। तो वेन्यू के बारे में सिर्फ इतना ध्यान रखिए। सबसे पहले एक बॉलिंग सरफेस है, मतलब शायद एक हाई स्कोरिंग मैच ना दिखे, लेकिन दो सौ चालीस दो सौ पचास एक एवरेज स्कोर है। किसी टीम को बढ़िया स्टार्ट मिल जाएगा, हो सकता है दो सौ सत्तर दो सौ अस्सी के स्कोर तक भी जा सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन आप लोग सीधा सीधा दो सौ अस्सी तीन सौ का हिसाब मान लगा के जब टीम सिलेक्शन करोगे तो आपका टीम सिलेक्शन गलत हो सकता है अगर वहाँ पे वो वर्क नहीं करके गई चीज़ें, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिए। बाकी स्पिन के साथ साथ फास्ट भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन स्पिन को भी उतनी ही हेल्प रहेगी जितना यहाँ पे फास्ट बॉलर्स डोमिनेट कर सकते हैं। तो ये ध्यान रखिए, एक तरफ आप लोग ना तो फास्ट के फेवर में जा सकते, ना आप लोग एक तरफा यहाँ पे भैया स्पिन के फेवर में जा सकते हो, ठीक है। रेनी कंडीशन से बारिश वगैरह के चांसेस होंगे तो वो चीज़ अपने हाथ में नहीं है। तो वेन्यू के बारे में, पिच के बारे में ये चीज़ें ध्यान रखिए। अभी चलते टीम सिलेक्शन पे, सबसे पहले आएंगे दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन के अंदर। पहली ऑप्शन देखो केएल राहुल, दूसरी ऑप्शन कुशल मेंडिस, तीसरी पंत, चौथी कुशल परेरा की रहेगी। मेरे हिसाब से देखो पंत और कुशल परेरा के चांसेस मुझे कहीं ना कहीं थोड़े से कम दिखते हैं आज के मैच में खेलने के। देखो राहुल और पंत में से शायद कोई एक ही खेल सकता है, तो मेरे अकॉर्डिंग राहुल ज़्यादा बेहतर विकल्प है, क्योंकि राहुल देखो यार एक बढ़िया प्लेयर है और स्टेबल प्लेयर है जो कि विकेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ के भी बल्लेबाजी करेगा। और आई थिंक ओडीआई मैच में राहुल की वैल्यू मेरे हिसाब से देखो पंत के मुकाबले थोड़ी ज़्यादा रहेगी, तो मैं आपको प्रेफर करके चलूंगा आप लोग राहुल के साथ में ही बैक करिए। और इनके जो बैटिंग ऑर्डर रहेगा ऑलमोस्ट आपको देखो सेकंड डाउन के आसपास देखने को मिल सकता है। अब राहुल काफी अच्छे प्लेयर है, उसमें कोई डाउट नहीं है। और अगर इंडिया की टीम इस मैच में मान लीजिए पहले बल्लेबाजी करती है, आप लोग केएल राहुल के साथ में अपनी टीम में as a captaincy vice captaincy की ट्रम्प ऑप्शन के अंदर लेके जरूर से चल पाओगे। काफी बढ़िया प्लेयर है, रन की उम्मीद आप लोग जरूर मान के चलिए, ठीक है। उसके बाद में देखो Kusal Mendis T twenty series में भी अच्छी परफॉर्मेंस करी थी। ये तो ओडीआई सीरीज है भाई, थोड़ा सा टाइम लेके भी बल्लेबाजी करेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, वहां पे विकेट गिरने के चांसेस भी थोड़े से कम रहेंगे। तो मेरे अकॉर्डिंग कुशल मेंडिस आपके लिए एक बेहतर विकल्प रहेंगे आज के मैच की। दूसरा लगभग लगभग आपको सेम बॉलिंग अटैक सामने दिखेगा, चाहे वो अर्शदीप की बात हो, खलील की बात हो, सिराज की बात हो, तो वही गेंदबाज दिखेंगे जिनको already Mendis T twenty series में अच्छा खेल के आ चुके हैं। तो मेंडिस से आप लोग इस मैच में एक बार फिर से अच्छी पारी की एक्सपेक्टेशंस करके चलोगे। सो मेंडिस को मैं फिर से बैक करूंगा और सेम चीज बनेगी। मेंडिस आज के मैच में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का आपके लिए ट्रम्प कार्ड ऑप्शन है, जरूर से अपनी टीम में बैक करके चल पाओगे। पंत और परेरा के मुझे उतने कोई चांसेस नहीं दिखते। फिलहाल आएंगे बैटिंग सेक्शन में, देखो विराट, रोहित और निशांका, यार तीनों प्लेयर इंपॉर्टेंट है। ये तीन प्लेयर तो आप लोग कतई अपनी टीम से ड्रॉप नहीं कर सकते हो भाई साहब, ये मान के चलिएगा। और देखो अगर मैं विराट की बात करूँ ना, तो विराट का जो एवरेज है इस वेन्यू पे, कौन सा वेन्यू भाई, ये जो कोलंबो का वेन्यू, इसके ऊपर लगभग 107 का एवरेज और 600-700 प्लस ये रन कर चुके ओडीआई के अंदर भाई इसी वेन्यू पे। तो विराट के आंकड़े इस वेन्यू पे काफी जबरदस्त आपको दिखेंगे। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का अच्छा विकल्प है, किस लेवल के प्लेयर है भाई वो भी आपको पता है। सेम रोहित के केस में देखो, रोहित अगर विकेट जाएगा तो स्टार्ट के पाँच छह ओवर के अंदर जा सकता है, ठीक है। अगर इतने ओवर विराट सॉरी यहाँ पे रोहित ने बल्लेबाजी कर दी ना, तो भाई फिर ये बंदा आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाएगा। और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की अच्छी चॉइस है और श्रीलंका के सामने तो नॉर्मली ये वैसे भी अच्छी परफॉर्मेंस करते हैं और किस लेवल की बल्लेबाजी दे सकते हैं एक बार सेट होने के बाद में वो भी आपको पता है। सो सेफ ऑप्शन के अंदर आप लोग रोहित को as a captain vice captain रख सकते हो। पाथुम निशांका, कुशल मेंडिस, दो प्लेयर दोनों ओपनर श्रीलंका के जो कि टी ट्वेंटी सीरीज में अच्छा करके आई हैं सेम गेंदबाजों के सामने, तो आप लोग ओडीआई सीरीज में भी कहीं ना कहीं ज़्यादा एक्सपेक्टेशन करके चल सकते हो।
और पाथुम निशंका और कुशल मेंडिस, ये दोनों प्लेयर आपके लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का आज के मैच में ट्रंप कार्ड ऑप्शन रहेंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। क्योंकि नॉर्मली दुनिया दौड़ेगी विराट के ऊपर भाई और यहाँ पे रोहित के ऊपर या फिर ऑलराउंडर सेक्शन से यहाँ पे वनिंदु हसरंगा के ऊपर, मतलब ये तीन प्लेयर जो कि हाई सिलेक्शन में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पे जाएंगे। तो भाई राहुल की बात हो या फिर कुशल मेंडिस की बात हो, पाथुम निशंका की बात हो, इन प्लेयर का सिलेक्शन आपको थोड़ा सा कम दिखेगा कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में, तो ये प्लेयर आपके लिए अच्छी ट्रम्प कार्ड ऑप्शन आज के मैच की हो सकते हैं। शुभमन गिल देखो रिसेंटली ओडीआई सीरीज उतनी बढ़िया इनकी नहीं गई थी, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग यार देखो यहाँ सॉरी जो टी ट्वेंटी सीरीज थी वो उतनी बढ़िया नहीं गई, लेकिन जो ओडीआई सीरीज है उसमें शायद आप लोग थोड़ा ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस करके चल पाओगे शुभमन गिल के साथ में। बढ़िया प्लेयर है यार, देखो किसी भी मैच में बड़ी पारी आ सकती है और मेरे हिसाब से देखो सेफ ऑप्शन है। आप भाई सिलेक्शन देखोगे तो केवल छियालीस परसेंट है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग शुभमन गिल एक बेहतर विकल्प आपके लिए बन सकते हैं, तो जरूर मैं अपनी टीम में बैक करूंगा, भले ही ये सिलेक्शन छियालीस परसेंट क्यों ना हो। और ट्रम्प कार्ड ऑप्शन में कैप्टन वाइस कैप्टन कर लो, क्योंकि नॉर्मली सिलेक्शन भी काफी कम है, तो भाई दुनिया कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में भी कम ही इनको लेके चलेगी। सो आप लोग अपनी टीम में यूनिक जा सकते हो गिल के साथ में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पे। उसके बाद में नीचे देखोगे श्रेयस अय्यर, यार अगर इंडियन टीम पहले बल्लेबाजी करती है ना, श्रेयस अय्यर आपके लिए डिफरेंशियल चॉइस बनेगा, ये ध्यान रखिए, क्योंकि श्रेयस अय्यर आपको ऑलमोस्ट यहाँ पे वन डाउन के आसपास बल्लेबाजी देगा, तो मेरे हिसाब से एक बेहतर विकल्प है और ओडीआई के अच्छे प्लेयर है, ये मान के चलिए। रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली इनिंग आपको मिलेगी, इंडियन टीम पहले बल्लेबाजी करती है, ट्रम्प कार्ड ऑप्शन में कैप्टन वाइस कैप्टन कर लो, क्योंकि नॉर्मली तीन प्लेयर मैंने आपको बताया जिन पे दुनिया ज़्यादा दौड़ेगी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पे, तो अगर आपको सेफली खेलना भाई आप लोग उन पे जा सकते हो। यूनिक चीज़ें ट्राई करने तो चार प्लेयर आपको बता चुका हूँ यूनिक में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए, और अय्यर का सिलेक्शन भी देखोगे तो थोड़ा सा कमी है, तो मेरे हिसाब से अय्यर आपके लिए ज़्यादा बेहतर विकल्प है। देखो सदीरा समारा विक्रमा पे दुनिया ट्राई नहीं कर रही है, इनका जो बैटिंग ऑर्डर है वो ऑलमोस्ट आएगा थर्ड डाउन या फिर फोर्थ डाउन के आसपास है, और ये काफ़ी अच्छे प्लेयर है, टी ट्वेंटी के भी ठीक ठाक प्लेयर है, लेकिन ओडीआई में आप लोग थोड़ा ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस की उम्मीद कर पाओगे, क्योंकि यहाँ पे क्या होगा भाई ज़्यादा हिटिंग नहीं करनी पड़ेगी, और जहाँ हिटिंग नहीं करनी पड़ेगी वहाँ पे सदीरा समारा विक्रमा जैसे प्लेयर शायद एक अच्छा ऑप्शन आपके लिए बन के जा सकते हैं, और जहाँ पे इनका बैटिंग ऑर्डर ऑलरेडी आपको बता दिया सेकंड डाउन के आसपास मिलेगा, तो trump card option normal pick में ट्राई करो, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में नहीं, ठीक है। चरित असलंका टी ट्वेंटी के उतने कुछ खास प्लेयर नहीं है, ना टी ट्वेंटी सीरीज इनकी उतनी बढ़िया गई, लेकिन ओडीआई में आपके लिए बेहतर विकल्प हो सकते हैं, ये आप लोग स्टार मार के चलना, ठीक है। चरित असलंका को कोई ट्राई नहीं करेगा भाई, खासकर स्मॉल लीग की टीम के अंदर, ठीक है। तो चरित असलंका आपके स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों टीम में आ जाएंगे और बढ़िया प्लेयर है, ये मान के चलिए। ओडीआई में थोड़ा ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस की आप लोग उम्मीद चरित असलंका के साथ में कर पाओगे as compare to T twenty series, तो आप लोगों के लिए एक अच्छा विकल्प है डिफरेंशियल जाने के लिए। देखो अविष्का फर्नांडो सिलेक्शन केवल दो परसेंट है, हाई चांस है कि शायद आपको ओपन करते हुए या फिर भाई वन डाउन बल्लेबाजी करते हुए दिखें, और तगड़े प्लेयर है। लंका प्रीमियर लीग अभी रिसेंटली खत्म हुई थी, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस करी, वो टी ट्वेंटी टूर्नामेंट था, ये ओडीआई मैचेस है और यहाँ पे आप लोग कहीं ना कहीं ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस की उम्मीद रख सकते हो, और तगड़े प्लेयर है, हो सकता है पहले मैच में क्या पता ना भी चले।
लेकिन अगले जो दो ODI Match और बचेंगे उनमें भी आपके लिए ट्रम्प कार्ड ऑप्शन बचेंगे। तो मैं तो देखो फिलहाल आज के मैच में ही इनको as a trump card option अपनी टीम में लेके चलूंगा, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन वनिंदु हसरंगा कॉमन पिक है, यहाँ से आप लोग लेके चलोगे अक्षर पटेल को। ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्पिन गेंदबाज दो की दोनों टीम्स के साइड रहेंगे। और वनिंदु हसरंगा को देखो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का भी सेफ ऑप्शन है। हालांकि टी ट्वेंटी सीरीज में उतना कुछ खास नहीं था, जरूर फाइनल टी ट्वेंटी के अंदर इन्होंने दो विकेट लिए, वो भी लास्ट ओवर में, लेकिन ओडीआई सीरीज में आप लोग टी ट्वेंटी के मुकाबले इनसे थोड़ा ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस की उम्मीद रखोगे। इवन बैटिंग बैकअप भी अच्छा देके जाएंगे तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का सेफ ऑप्शन है। अक्षर पटेल बैटिंग अच्छी कर सकते हैं, गेंदबाजी में दस ओवर इंपॉर्टेंट और ये विकेट टेकिंग गेंदबाज है। तो देखो अगर आप लोग अपनी जीएल की टीम में इनको कैप्टन वाइस कैप्टन करो तो ठीक है, स्मॉल लीग की टीम में मैं आपको प्रेफर करूंगा कि नॉर्मल प्लेयर में लेके चलो, हाई रिस्क अगर उठाओ तो ही कैप्टन वाइस कैप्टन करना, ठीक है। उसके बाद में नीचे आओगे, सुंदर के चांस मुझे नहीं दिखते, कमिंदु मेंडिस के नहीं दिखते। यहां से देखो चमिका करुणारत्ने एक प्लेयर आपको दिख रहा है जो कि श्रीलंका की साइड से केवल दस परसेंट सिलेक्शन में, लेकिन चमिका करुणारत्ने गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों में अच्छा बैकअप दे सकता है। इवन चमिका देखो बल्लेबाजी अच्छी कर सकता है, ये ध्यान रखिएगा जो आपको मैं पॉइंट बताते हुए चल रहा हूँ, ठीक है। किसी को नहीं पता होगा बैटिंग किस लेवल की करेगा। जो भी प्लेयर बैक बैक किया जाएगा चमिका करुणारत्ने को, वो सिर्फ गेंदबाजी बेस पे किया जाएगा भाई, बल्लेबाजी बेस पे इनको कोई नहीं करेगा। बल्लेबाजी में अच्छा खासा बैकअप देके जा सकते हैं, अच्छे प्लेयर है, बैटिंग कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। तो डिफरेंशियल चॉइस में ट्राई करो। रियान पराग के चांस मुझे थोड़े से हाई दिखते भाई खेलने के, और मेरे अकॉर्डिंग देखो शिवम दुबे और यहाँ पे रियान पराग में से कोई एक खेल सकता है, तो मैं थोड़ा सा प्रेफर करूँ ना तो मेरे अकॉर्डिंग रियान पराग थोड़ा बेहतर विकल्प है, क्योंकि एक तो स्पिन गेंदबाजी प्रॉपर देके जाएंगे, दूसरा टी ट्वेंटी में भी रेगुलर चार चार ओवर गेंदबाजी करी है, और भाई बैटिंग में भी मुझे लगता है कि ये बंदा जो है शिवम दुबे से थोड़ा बेहतर ऑप्शन हो सकता है। तो I think यहाँ पे रियान पराग के साथ में टीम इंडिया को उतरना चाहिए, ना कि शिवम दुबे के साथ में, ये मेरा पर्सनली मानना है। बाकी वो तो कैप्टन पे डिपेंड करेगा जिसके जिसके भी साथ में वो जाएं। बाकी खेले तो डिफरेंशियल चॉइस ग्रैंड लीग की टीम में बैक कर सकते हो, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन में आएंगे कुलदीप यादव, स्पिन गेंदबाजी की वैल्यू है, सो कुलदीप के साथ में मैं बैक करके चलूंगा। देखो टी ट्वेंटी सीरीज महेश तीक्षणा अच्छी परफॉर्मेंस करके आई है, उसमें कोई शंका नहीं है, लेकिन भाई ये ओडीआई सीरीज है, फॉर्मेट चेंज हो चुका है, वहां पे बल्लेबाजों को हिटिंग करनी थी, उस केस में महेश तीक्षणा को विकेट लगातार मिल रहे थे। लेकिन ये ओडीआई सीरीज है, यहाँ पे फॉर्मेट चेंज हो चुका है, पचास ओवर के मैचेस खेले जाएंगे, कोई बल्लेबाज ज्यादा इनके ऊपर हिटिंग करने शायद ना जाए, उस केस में हो सकता है कि महेश तीक्षणा शायद उतना इंपैक्टफुल प्लेयर बन के ना जाए, तो मैं फिलहाल अवॉइड रखूंगा। हाई सिलेक्शन बेस जाओ तो आप लोग तीक्षणा के साथ में एज ए सेफ जा सकते हो, ठीक है। अर्शदीप मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट, लेकिन खासकर जब इंडियन टीम पहले गेंदबाजी करेगी तब तो अर्शदीप को जरूर रखिएगा, सेकंड गेंदबाजी में चाहो तो ड्रॉप करके रिस्क उठा सकते हो। नीचे आओगे दुनित वेलालागे के चांस बन सकते हैं आज के मैच में खेलने के, लेकिन एक प्लेयर मैं आपको और बताऊंगा यहां से जो आपको दिखेगा हर्षित राणा, जिनके पास में पेस बढ़िया है, जो कि स्लोअर वंस का अच्छा यूज करके भाई विकेट निकाल सकते हैं, बल्लेबाजी का मौका मिलता है वहां पे अच्छा बैकअप देके जा सकते हो, क्योंकि ये बल्लेबाजी अच्छी कर सकते हैं। तो मेरे according Harshit Rana I think आज के मैच की अच्छी ट्रम्प कार्ड ऑप्शन है, तो थोड़ा सा यूनिक जाना चाहो अर्शदीप या फिर सिराज की जगह आप लोग हर्षित राणा को बैक कर लो, ठीक है। एक प्लेयर आपको और बताऊंगा जिसका नाम रहेगा दुनित वेलालागे, सिलेक्शन कम है, केवल आठ परसेंट सिलेक्शन है, बल्लेबाजी बैकअप अच्छा देके जाएगा, स्पिन में आपको पूरे दस ओवर मिल जाएंगे, एक अच्छी डिफरेंशियल चॉइस मिल रहा है, मतलब एक हाई सिलेक्शन प्लेयर, कोई भी बैटिंग सेक्शन का ड्रॉप करके आप लोग यूनिक जा सकते हो दुनित वेलालागे के साथ में। ये आप लोगों की चॉइस, आप लोग किसको पिक करोगे।
मैं फिलहाल हर्षित राणा को यहाँ से रखूंगा, डिजान मधुशंका अनअवेलेबल रहेंगे। यहाँ पे देखो खलील के चांस हो सकते हैं, अकेला धनंजय के मुझे उतने कोई चांसेस नहीं दिखते। अगर आपको बैटिंग सेक्शन से रिमूव करना है दो परसेंट सिलेक्शन में आप लोग अविष्का को कर सकते हो, आप लोग अय्यर या फिर भैया यहाँ से शुभमन गिल को कर सकते हो। देखो तीनों में से कोई भी प्लेयर आप लोग अपनी चॉइस के हिसाब से ड्रॉप करके आप लोग एक्स्ट्रा गेंदबाजों के साथ में या फिर भाई ऑलराउंडर सेक्शन पे थोड़ा सा फोकस कर पाओगे। ये चॉइस आपकी रहेगी। मेरी फिलहाल ग्यारह प्लेयर की टीम बन चुकी है दोस्तों, जो कि मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। आप लोग देख पाओगे मेरी टीम में ग्यारह प्लेयर आ चुके हैं। चेंजेस कहाँ करोगे भाई साहब, वो मैंने आपको समझा दिया। ये मेरी ग्यारह प्लेयर की टीम है, यहाँ से आप लोग चेंज कर सकते हो, कोई भी प्लेयर अपनी टीम से बाहर कर सकते हो। इनमें से आप लोग जिस भी प्लेयर को बाहर करके चलना चाहो, आप लोग एक्स्ट्रा गेंदबाज चाहे वो श्रीलंका का, इंडिया का, जो भी रखना चाहो अपनी चॉइस से रख सकते हो। देखो ये जो टीम है ना, ये सिर्फ एक डेमो टीम है भाई, ये मान के चलिए, ठीक है। ये फाइनल टीम समझ के मत चिपका देना, ये सिर्फ आपको प्लेयर की बारे में इंफॉर्मेशन देने के लिए थी भाई कौन सा प्लेयर अच्छा ऑप्शन हो सकता है। डिफरेंशियल चॉइस भी आपको दिख में दिख रही है भाई, जिसमें गिल का नाम है लो सिलेक्शन में, अविष्का फर्नांडो का नाम है बाईस परसेंट सिलेक्शन में आपको अय्यर मिल रहे हैं। तो ये तीन प्लेयर यूनिक ऑप्शन है, ठीक है। इनमें से जो भी रखो चॉइस आपकी, या फिर इनकी जगह आपको गेंदबाजी विकल्प भी अच्छे मिलेंगे लो सिलेक्शन के अंदर, आप लोग चाहो तो उनको बैक कर सकते हो, वो चॉइस आपकी है। ये सिर्फ एक सजेशन बेस्ड टीम है भाई, इसको फाइनल टीम मत समझना, ठीक है। जो फाइनल टीम रहेगी सेफ ऑप्शंस के साथ में और ट्रम्प कार्ड ऑप्शंस के साथ में आपको Telegram Channel पर अपडेट करी जाएगी टॉस होने के बाद। तो comment सेक्शन में लिंक है, जाके सबसे पहले आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में I think मुझे उतना कुछ खास आपको बताने की जरूरत ना पड़े। सेफ ऑप्शन में देखो राहुल आपके पास में, यहाँ से रोहित रहेंगे, विराट रहेंगे, वनिंदु हसरंगा, चार प्लेयर टोटली सेफ ऑप्शन है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की। ट्रम्प ऑप्शन के अंदर लेके चलोगे कुशल मेंडिस है, पाथुम निशांका, अविष्का फर्नांडो, यहाँ से आपके पास में कुलदीप यादव एक बढ़िया विकल्प है। और इवन इंडिया अगर पहले गेंदबाजी करती है सो आप लोग यहाँ से हर्षित राणा को भी एज ए यूनिक अपनी टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की चॉइस में ले सकते हो। ये कुछ आपके लिए ट्रम्प कार्ड ऑप्शन होंगे, बाकी कोई चेंजेस वगैरह होंगे आपको टेलीग्राम पे श्योर अपडेट किया जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा भाई, पसंद आया हो तो यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा। आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच के वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।